द्वंद कहाँ तक पाला जाए, युद्ध कहाँ तक टाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहाँ तक भला जाए। स्वागत है सभी साथियों का स्टडी एग्जाम पर बैठकर आसमान क्या देखता है, जमीन पर बैठकर आसमान क्या देखता है, परों को खोल जमाना उड़ान देखता है।
जमीन एकेडमी। जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का Study Exam Academy राजस्थान के सर्वाधिक सिलेक्शन देने वाले ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो साथियों, आज की क्लास में राजस्थान जीके का एक नया पार्ट आपके लिए हम लेके आए हैं और इसमें पिछली परीक्षाओं में जो प्रश्न पूछे गए हैं विगत परीक्षाओं में, उन सभी प्रश्नों पर हम चर्चा करने वाले हैं। सभी साथी लाइव जुड़ जाएं, बिना देरी किए हम क्लास को स्टार्ट करने वाले हैं। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है, यदि आपको आंसर आ रहा है तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्गों में से कौन सा एक राजस्थान में राजस्थान में बिल्कुल अजमेर को बीकानेर से जोड़ता है? यहाँ पर देखो थोड़ा मिस्टेक है लिखने में, अजमेर है। अजमेर को बीकानेर से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग जोड़ता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, राष्ट्रीय राजमार्गों का ये पूछा गया है, राजस्थान की अर्थव्यवस्था का टॉपिक है। तो इसका राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा N H eighty nine. N H यानी national highway, N H eighty nine है वो बीकानेर को अजमेर से जोड़ता है। बिल्कुल जो विद्यार्थी एक नंबर यहाँ पर आंसर चुन रहे हैं सभी का यहाँ पर राइट होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सेकंड आपके सामने है, राजस्थान में मुख्यमंत्री सड़क योजना को किस वर्ष में लागू किया गया? मुख्यमंत्री सड़क योजना किस वर्ष लागू की गई? बहुत ही गजब का प्रश्न है ये, जो उद्योग विभाग की परीक्षा हुई थी 2019 उसमें पूछा गया प्रश्न है। उन्नीस सौ पंचानवे, दो हज़ार, दो हज़ार पाँच या 2010। मुख्यमंत्री सड़क योजना को लागू किया गया 2005 में। कब किया गया? 2005 में। तीन नंबर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखें, राजस्थान की पहली महिला पायलट कौन थी? कल्पना चावला, प्रतिभा पूनिया, प्रिया शर्मा, नर्मदा भट्ट। राजस्थान की पहली महिला पायलट कौन थी? स्टूडेंट आंसर कमेंट बॉक्स में बताएं। और आपको बता दूं, इवनिंग में शाम को 9 बजे डेली राजस्थान जीके की क्लास लाइव चलती है, सभी विद्यार्थी लाइव जुड़ा करो। नर्मदा भट्ट बिल्कुल 4 नंबर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा। जो स्टूडेंट्स बता रहे हैं सभी का यहाँ पर राइट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 4 है कि राजस्थान में महाराणा प्रताप हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? जयपुर, उदयपुर, जोधपुर या चित्तौड़गढ़? तो महाराणा प्रताप हवाई अड्डा है आपका उदयपुर में। कहाँ पर है? उदयपुर में। 2 नंबर आपका बी राइट आंसर माना जाएगा। जो स्टूडेंट्स बता रहे हैं सभी का राइट है। मेरे बहुत सारे साथी ऐसे हैं जो Rajasthan Police Constable की तैयारी कर रहे हैं, और वो पूछ रहे हैं कि सब हम कोर्स लेना चाहते हैं, कहाँ से हम कोर्स लें, तो आपके लिए Unacademy एप्लीकेशन बिल्कुल यहाँ पर योद्धा नया बेंच स्टार्ट कर रहा है। 15 अक्टूबर से 3 महीने में पूरा Rajasthan Police का सिलेबस आपको कंप्लीट करवा दिया जाएगा और इसके साथ में आपको live classes, recorded video, mock test वगैरह, पीडीएफ Notes सारे आपको मिलने वाले हैं। Unacademy ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, वहां से आप ये कोर्स परचेज कर सकते हैं। RAJPAL10 कोड का यूज करके इसमें आप 10% का डिस्काउंट भी पा सकते हैं। सबसे शानदार तैयारी आपको करवाई जाएगी Unacademy के ऊपर इस बार Rajasthan Police की। प्रश्न संख्या 5 है कि निम्न में से राजस्थान के किस जिले में रेलवे की सुविधा नहीं है, यानी इस जिले में क्या नहीं है, रेलवे लाइन आपको नहीं मिलेगी। तो राजस्थान का ऐसा कौन सा जिला हो सकता है, अनुमान लगाओ। सिरोही, राजसमंद, बांसवाड़ा या हनुमानगढ़। बिल्कुल रेलवे प्लेटफॉर्म नहीं मिलेगा इस जिले में आपको। कभी जाना हो तो रेलवे का रेल का इंतजार मत करना। बांसवाड़ा जिला है, कौन सा है? बांसवाड़ा। 3 नंबर आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा मेरे साथियों, नहीं बिल्कुल यहाँ पर राइट है। इसकी पीडीएफ फाइल हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि राजस्थान के प्रथम रेल मार्ग को निम्न में से किस वर्ष खोला गया? अठारह सौ चौहत्तर, तिरपन, अठारह सौ तिरानवे या अठारह सौ निन्यानवे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पहले राजस्थान में रेल चली अठारह सौ चौहत्तर में। एक नंबर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर माना जाएगा मेरे प्यारे साथियों। नेक्स्ट, अगला प्रश्न देखें। अगला है कि राजस्थान में डब्बोक हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? अजमेर, चित्तौड़गढ़, उदयपुर या जयपुर। ये प्रश्न भी 2019 में जितने भी एग्जाम हुए थे उनमें पूछा गया और बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया। डब्बोक हवाई अड्डा आपका कहाँ पर है? उदयपुर में। बिल्कुल दो और तीन नंबर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, अगला देख, अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग जयपुर, टोंक, बूंदी, कोटा एवं झालावाड़ से होकर गुजरता है? ऐसे प्रश्न बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं। कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग जयपुर, टोंक, बूंदी, कोटा और झालावाड़ से होकर गुजरता है? तो ये एन एच बारह है। कौन सा है? नेशनल हाईवे बारह। एक नंबर आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। और जो राष्ट्रीय राजमार्ग है उनके नाम भी चेंज कर दिए गए हैं, वो भी आप ध्यान रख लेना। इनके नामों में भी थोड़ा बहुत बदलाव किया गया है। प्रश्न संख्या नौ है कि नाल हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? नाल हवाई अड्डा आपसे पूछा गया है, ये कहाँ पर है? जैसलमेर, बीकानेर, जालोर या सिरोही। तो राइट आंसर आपका दो नंबर हो जाएगा बीकानेर में। कहाँ पर है? बीकानेर में। नेक्स्ट, अगला प्रश्न देखें। बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि थार एक्सप्रेस मुनाबाव से के मध्य चलती है? अटारी, खोखरापार, करतारपुर या कराची। तो थार एक्सप्रेस मुनाबाव से कहाँ तक चलती है? खोखरापार। बिल्कुल दो नंबर आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, अगला देखें। अगला प्रश्न है कि Thar express, Thar link express एक अंतर्राष्ट्रीय रेलवे है, जो जोधपुर को कराची से जोड़ती है पाकिस्तान में, पाकिस्तान से आने वाली थार एक्सप्रेस भारतीय सीमा में पहला कौन सा रेलवे स्टेशन है? कहने का मतलब ये है, ये अपना राजस्थान है और ये इधर पाकिस्तान का बॉर्डर है। इधर से पाकिस्तान से आती है ये रेल, ट्रेन आती है पाकिस्तान से इंडिया में थार एक्सप्रेस, और ये जब राजस्थान में प्रवेश करती है तो राजस्थान में कौन सा सबसे पहला रेलवे स्टेशन आता है? बहुत ही गजब का प्रश्न है। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा मुनाबाव। कौन सा आता है? मुनाबाव। दो नंबर आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा। कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ प्रश्न है। अगला प्रश्न देखें, राजस्थान से गुजरने वाला कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग देश में सबसे लंबी दूरी तय करता है? राजस्थान से गुजरने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो एन एच सत्ताईस। तीन नंबर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अगला देखें, अगला है कि कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग जयपुर को दिल्ली से जोड़ता है? एन एच बासठ, अड़तालीस, सत्ताईस या ग्यारह। किसको किससे जोड़ता है? जयपुर को दिल्ली से जोड़ता है, एन एच अड़तालीस। बिल्कुल दो नंबर आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखें, उत्तर पश्चिम रेलवे मुख्यालय जयपुर के कितने मंडल है? उत्तर पश्चिम रेलवे का जो मुख्यालय है वो आपका जयपुर में है। कहाँ पर है? जयपुर में। और इसमें कितने मंडल आते हैं? एक, दो, तीन या चार। बिल्कुल चार नंबर राइट हो जाएगा, चार। कितने आते हैं? चार। नेक्स्ट अगला प्रश्न है कि राजस्थान का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग निम्न में से किस स्थान को नहीं जोड़ता है? रेवाड़ी, अलवर, धारूहेड़ा या मानेसर। तो किसको नहीं जोड़ता है? मानेसर को नहीं जोड़ता है। चार नंबर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अगला है, निम्न में से कौन सा नगर पूर्व पश्चिम कॉरिडोर से जुड़ा हुआ नहीं है? कोटा, उदयपुर, जयपुर या चित्तौड़गढ़। पूर्व पश्चिम कॉरिडोर से जुड़ा हुआ कौन सा नगर नहीं है? बिल्कुल जयपुर नहीं है। कौन सा नहीं है? जयपुर। तीन नंबर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय राज राष्ट्रीय सड़क मार्ग नंबर तीन, इसका नया नाम है फोर्टी फोर उत्तर दक्षिण कॉरिडोर, ये किसको जोड़ता है? ये इस पर कौन सा नगर स्थित है, ये पूछा गया है। राष्ट्रीय सड़क मार्ग संख्या तीन पर कौन सा नगर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका धौलपुर। कौन सा नगर है? धौलपुर है। अगला प्रश्न देख, अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या पंद्रह, इसका नया नाम हो चुका है एन एच ग्यारह, द्वारा जुड़ा हुआ नहीं है? जयपुर, बीकानेर, जैसलमेर या बाड़मेर। कौन सा स्थान नहीं जुड़ा हुआ है राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या पंद्रह? और मैंने पहले बता दिया इनका नाम चेंज कर दिया गया है, पंद्रह का हो चुका है ग्यारह।
बिल्कुल सभी राइट दे रहे हैं, जयपुर नहीं है। क्या आंसर नहीं है? जयपुर। एक नंबर आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला है कि राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ चौंसठ या उन्नीस सौ बहत्तर? राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ चौंसठ में। तीन नंबर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न बिल्कुल बेसिक है। उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पर है? अलवर, भरतपुर, कोटा या जयपुर? तो इसका मुख्यालय जयपुर में। कहाँ पर है? जयपुर में। चार नंबर आपका राइट आंसर होगा। निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? एक तरफ आपको नगर दे रखा है, दूसरी तरफ उड्डयन केंद्र दे रखा है। जयपुर, उदयपुर, कोटा या जोधपुर। जयपुर में सांगानेर है, उदयपुर में डब्बोक और कोटा में कोटा, जोधपुर में पालम। तो कौन सा राइट नहीं है? तो जोधपुर वाला नहीं है। पालम हवाई अड्डा कहाँ पर नहीं है? जोधपुर में नहीं है। बाकी जयपुर में सांगानेर हवाई अड्डा है, उदयपुर में डब्बोक हवाई अड्डा है, कोटा में कोटा हवाई अड्डा है। बिल्कुल चार नंबर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि जिन नगर से समुच्चय से होकर राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या आठ गुजरता है, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या आठ कहाँ किन किन जिलों से होकर गुजरता है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? किन किन नगरों से होकर गुजरता है? तो ये गुजरता है अलवर, जयपुर और अजमेर से। कौन से? अलवर, जयपुर और अजमेर। दो नंबर आपका यहाँ पर राइट होगा। अगला प्रश्न देखें, राज्य में सड़कों के विकास के लिए सरकार की दीर्घ अवधि योजना कौन सी है? दीर्घ अवधि की योजना कौन सी है? Rajasthan road vision 2015, Rajasthan road master plan 2025, Rajasthan road master plan 2021 या राजस्थान रोड विजन 2025। तो योजना है राजस्थान रोड विजन 2025। बहुत ही अच्छा प्रश्न है एग्जाम की दृष्टि से, ध्यान रख लेना। राजस्थान रोड विजन 2025 कहीं भी एग्जाम में ये प्रश्न आ सकता है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान में सबसे लंबा है? एन एच आठ, एन एच ग्यारह, एन एच बारह या एन एच पंद्रह? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एन एच पंद्रह। चार नंबर आपका राइट आंसर होगा और इसका नाम चेंज कर दिया गया है साथियों, एन एच ग्यारह कर दिया गया है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न देखें प्यारे साथियों, राजस्थान वे की सीमा पर भवानी मंडी रेलवे स्टेशन स्थित है। राजस्थान और किस राज्य की सीमा पर भवानी मंडी है? पंजाब, मध्य प्रदेश, हरियाणा या उत्तर प्रदेश? इसका आंसर बताएं तो किसकी सीमा पर है? मध्य प्रदेश। बिल्कुल दो नंबर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न। अगला है कि दिल्ली जयपुर चित्तौड़गढ़ राष्ट्रीय राजमार्ग का नया नंबर क्या है? दिल्ली, जयपुर और चित्तौड़गढ़ वाला, तो इसका नया नाम क्या होगा?
बिल्कुल एन एच फोर्टी एट। तीन नंबर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है कि सिरोही, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा, बारह राष्ट्रीय राजमार्ग का नया नंबर क्या है? राष्ट्रीय राजमार्ग का नया नंबर क्या है? सिरोही, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, बारह, तो इसका है एन एच सत्ताईस। क्या है? एन एच सत्ताईस। दो नंबर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अगला पूछा गया कि जयपुर से आगरा राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या ग्यारह का नया नंबर क्या है? जयपुर से आगरा राष्ट्रीय राजमार्ग ग्यारह, इसका नया नंबर है एन एच इक्कीस। क्या है? एन एच इक्कीस। तीन नंबर आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, जयपुर मेट्रो की शुरुआत कब हुई? 2014 में, 15, 16 या 2017? तो जयपुर मेट्रो की शुरुआत हुई थी 2015 में। दो नंबर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर माना जाएगा। अगला प्रश्न देख, राजस्थान में रेलवे की छोटी लाइन राज्य के किस जिले में है? रेलवे की सबसे छोटी लाइन किस जिले में है? धौलपुर जिले में है। किसमें है? धौलपुर में गुरुजी। दो नंबर आपका क्या हो जाएगा? राइट होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, राजस्थान से गुजरने वाले निम्न राष्ट्रीय राजमार्गों में से कौन सा राजमार्ग है जो राजस्थान भूभाग में सर्वाधिक लंबा है? तो सर्वाधिक लंबा कौन सा है राज राजमार्ग? बिल्कुल राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या पंद्रह। तीन नंबर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देख, अगला प्रश्न है कि राजस्थान भू क्षेत्र में लंबाई की दृष्टि से राज्य से गुजरने वाले निम्न राष्ट्रीय राजमार्ग का सही आरोही क्रम कौन सा है? तो लंबाई की दृष्टि से कौन सा हो जाएगा? दो नंबर हो जाएगा राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन, उसके बाद एक सौ चौदह, सेवेंटी नाइन, एट्टी नाइन। दो नंबर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा। ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, ध्यान रखना पटवार ग्राम सेवक एग्जाम में। अगला प्रश्न अगला है कि राजस्थान में राष्ट्रीय राजमार्ग पंद्रह पर स्थित नगर कौन से हैं? तो पंद्रह पर आपके कौन कौन से नगर है? बिल्कुल गंगानगर है, बीकानेर है, जैसलमेर है, बाड़मेर है। दो नंबर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा। अगला राजस्थान का वह राष्ट्रीय राजमार्ग जो एक ही जिले तक सीमित है, केवल एक ही जिले में है, ऐसा कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग है? तो इसका बी राइट आंसर हो जाएगा सेवेंटी नाइन ए। दो नंबर आपका यहाँ राइट आंसर होगा बिल्कुल। अगला प्रश्न देखें, दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर परियोजना का चालीस प्रतिशत हिस्सा राजस्थान में है, जिसकी लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई है टोटल पाँच सौ छिहत्तर किलोमीटर। कितनी है? पाँच सौ छिहत्तर किलोमीटर। दो नंबर आपका राइट आंसर होगा। आज की क्लास में इतना ही काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न थे। आपके कितने प्रश्न राइट हुए नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बहुत सारे विद्यार्थी पूछते हैं कि सर हमें पीडीएफ फाइल चाहिए इसकी, तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, यहाँ पर आपको नाम दिख रहा होगा Study Exam Academy, ये नाम आप सर्च करें टेलीग्राम पर जाकर, या लिंक डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। और इस टेलीग्राम ग्रुप में आपको इसकी पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। गवर्नमेंट जॉब की कोई भी अपडेट आएगी तो सबसे पहले इस टेलीग्राम ग्रुप में आपको देखने को मिलेगी। धन्यवाद, जय हिंद, गुड इवनिंग, गुड नाइट।